आपार आया हुमें मेरी आपार यहां हुमें तीरा बचन सुनने तीरी इच्छा जाने तीरी संग रहनी खौशी इश्माने आया हुमें खौशी इश्माने आया हुमें तीरा बुलावा सुना बदम तीरी ओर बढ़े तु ही है आसरा थी मेरी नार तु मार जिसंग और जीवन सदा अबा आया हुमें मेरी आपा यहां हुमें पिता और पुत्र और पवित्र आत्मा के नाम पर आमें हमारे प्रभुये सुक्रिस की किरपा इश्व का प्रेम और पवित्र आत्मा का सहचरिय आप सबो को प्राप्त हो और आपकी आत्मा के साथ क्रिस्त में मेरे प्यारे भाई और बहनों आईए हम आज के नई सुभा को आज के इस पूरे दिन को हम प्रभु को अर्पित करते हुए प्रभु को दन्यवाद दे जो वर्दान प्रभु ने हमें दिये हैं चुक्रपाएं प्रभु ने हम पर बरसाई हैं हम प्रभु को नतमस्तक होकर दन्यवाद दे आज के पूरे दिन को प्रभू को अर्पित करते हुए हमारे परिवार के प्रतियेक व्यक्ति के लिए प्रात्ना करते हुए हम इस पवित्र वेदी पर उन तमाम भाई बहनों के लिए प्रात्ना करें जिनोंने हमसे प्रात्ना की मांग की है कुशन मौन रूप से इस पवित्र वेदी पर उन तमाम भाई बेनों को अर्पित करते हुए इस मिस्सा बलिदान में भाग ले भाई और बेनों हम अपने पापों को सुईकार करें ताकि हम या पवित्र बली चड़ाने के योग्य बन जाएं हे बाई यो बेनों मैं सरशतिमान इश्वर और आप लोगों के सामने शिकार करते हुए कि मैंने मन बच्चन और कर्म से तथा अपना करतव्य पूरा ना करने से अपने कसूर से अपने कसूर से अपने भारी कसूर से घोर पाप किया है इसलिए मैंने तुकवारी धनी मर्यम से, सब सब्दुतों, संतों और आप लोगों से, हे भाईयों बेहनों, विंति करता हूं, कि आप लोग मेरे लिए प्रभु इश्वर से प्रात्ना करें सर्व शक्ति मान इश्वर हम लोगों पर दया करें, और हमारे पाफ शमा कर हमें अनन जीवन प्रदान करें, हे प्रभु दया कर, हे क्रिस्थ दया कर, हे प्रभु दया कर, हम प्रात्ना करें हे इश्वर तु अपनी दीवी आभा से सब रास्टों को आलुकित करता है, क्रपा करके अपनी प्रजा को अनन्द शांती और आनन्द प्रदान कर, हमारा हिर्दे उसी तेजो मैं प्रकास से प्रदीप्त कर दे, चिसकी किर्ने तुने हमारे धर्म पूर्वजों के तन्मन पर बिखेरी थी, हमारे प्रभू तेरे पुत्र येशु क्रिस के द्वारा, चो तेरे तथा पवित्र आत्मा के संग एक ईश्वर होकर युगाने उग जीते और राज्य करते हैं, आमेन प्रभू आपके एड़े जीवा को खुले जिस्सा आभ युगरते से प्रभू की वार्नी सुना सकें, पिता अपुत्र आपवित्र आत्मा के नाप पर, अमेन पहला पाट, संत योहन का पहला पत्र, अध्याय चार, वचन संख्या ग्यारह से अठारह तक पाट का मूल वाक्य है, यदि हम एक दूसरे को प्यार करते हैं, तो ईश्वर हम में निवास करता है प्रिय भाईयो, यदि ईश्वर ने हमको इतना प्यार किया है, तो हमको भी एक दूसरे को प्यार करना चाहिए इश्वर को किसी ने कभी नहीं देखा, यदि हम एक दूसरे को प्यार करते हैं, तो ईश्वर हम में निवास करता है और इश्वर के प्रती हमारा प्रेम पूर्णिता प्राप्त करता है यदि वह इस प्रकार हमें अपना आत्मा प्रदान करता है, तो हम जान जाते हैं कि हम उसमें और वह हम में निवास करता है पिताने इश्वर के मुक्तिदाता के रूप में अपने पुत्र को भेजा है हमने यह देखा है और हम इसका साक्ष देते हैं जो कोई यह स्वीकार करता है कि येशु इश्वर के पुत्र है, इश्वर उसमें निवास करता है और वह इश्वर में इस प्रकार हम अपने प्रती इश्वर का प्रेम जान गए और इसमें विश्वास करते हैं इश्वर प्रेम है और जो प्रेम में बना रहता है वह इश्वर में और इश्वर उसमें निवास करता है हमारा प्रेम पूर्णता प्राप्त कर चुका है यदि हम पूरे भरोसिक के साथ न्याय के दिन की प्रतिक्षा करते हैं क्यूंकि हम इस संसार में मसी के अनुरूप आश्रन करते हैं प्रेम में भय नहीं होता पूर्ण प्रेम भय दूर करता है क्यूंकि भय में डण की आश्रन का रहती है और जो डरता है उसका प्रेम पूर्णिता तक नहीं पहुच्चा है प्रभु किवानी इश्वर को धनेवाद, भजन अनुवाक्य, हे प्रभु सभी राष्ट्र तुझे तन्वत करेंगे, हे इश्वर राजा को अपना न्याय अधिकार, राज पुत्र को अपनी न्याय शीलता प्रदान कर, जिससे वह तेरी प्रजा का न्याय पूर्वक साशन करे और पद अलीत की रक्षा करे, अनुवाक्य, हे प्रभु सभी राष्ट्र तुझे तन्वत करेंगे, तर्शीश और दुईपो के राजा उन्हें उफार देने आएंगे, सबा और सेबा के राजा उन्हें भेट चड़ाएंगे, प्रित्वी के सभी राजा उन्हें तन्वत करेंगे, सभी उनके अधीन रहेंगे अनुवाक्य ही प्रभू सभी राष्ट्र तुछे दन्वत करेंगे वह तुहाई देने वाले दरिद्रों और पदलीतों की रक्षा करेंगे वह निसाय और दरिद्रों पर तरस खाकर पदलीतों की प्राण बचाएंगे अनुवाक्य ही प्रभू सभी राष्ट्र तुछे दडवत करेंगे जैगोश अलिलूया मसी की जै गैर यहुद्यों में उनका प्रचार हो चुका है मसी की जै संसार उनमें विश्वास करता है अलिलूया प्रभू आप लोगों के साथ हो और आपकी आत्मा के साथ संत मार्कुस के अनुसार पवित्र सु समाचार हे प्रभू तेरी महिमा हो जब पांच हजार पुरूश रोटी खाकर द्रप्त हो गए थे तो येशू तुरंद अपने शिश्यों को इसके लिए बात ही किया कि वे नाव पर चड़कर उनसे पहले उस पार पैत सैदा चले जाए इतने में वास्वयम लोगों को विदा कर देंगे येशू लोगों को विदा कर पहाड़ी पर प्रात्ना करने लगे संद्या हो गई थी नाव समुंद्र के बीच में थी और येशू अकेले स्थल पर थे येशू ने देखा कि शिश्य बड़े परिश्रम से नाव खे रहे हैं क्योंकि वायू प्रतिकुल थी इसलिए वा लगभक रात के चौते पहर समुंद्र पर चलते हुए उनकी और आए और उनसे कत्रा कर आगे बढ़ना चाहते थे शिश्य ने उन्हें समुंद्र पर चलते देखा वे उन्हें प्रेत समझ कर चिलाने लगे क्योंकि सब के सब उन्हें देखकर घबरा गए ये सुने तुरंत उनसे कहा दीरच धरो मैं ही हूँ डरो मत तब वहाँ उनके पास आक नाव पर चड़े और वायो धम गई शिश्य आश्रिचकित रह गए क्योंकि वे अपनी बुद्धी की जड़ता के कारण रोटियों के चमतकार का अर्थ नहीं समझ पाए थे प्रभू का सुसमाचार हे क्रिस्ट ते कि सुती हो क्रिस्ट में मेरे प्यारे भाई और बहनों आज के प्रतम पार्ट में हम सुनते हैं कि यदि हम एक दूसरे को प्यार करते हैं तो ईश्वर हम में निवास करता है जब हम इस तत्य को समझते हैं या इसको समझने के लिए हम अपने आपको तयार करते हैं तो हमें पता चलता है कि हमारी रचना एक बहुत ही अदभूत रचना है और या रचना जब हम साइंटिस्ट लोगों के मूँ से सुनते हैं तो वो कहते हैं कि हमारा जो शरीर है उसको डैवलप करना उसको बनाना कोई असान बात नहीं है आप कोई से भी एक सिस्टम को ले लीजिए आपके डाइजेस्टिव सिस्टम हुआ या कोई से भी सिस्टम एक चो हुआ उसको अगर कोई बनाना चाहता है तो उसके लिए बहुत सारी मेहनत लगती है और वह इतने छोटे से शरीर में या इतने बड़े शरीर में नहीं बना सकता उसके लिए बहुत सारी process होती है एक system को बनाने के लिए लेकिन ईश्वन ने मानव जाती के अंदर इत्ते सारे system रखे हैं pumping है, thinking है और बहुत सारे systems है जो कि हम हमारे जीवन में जब हम हमारे शरीर को देखते हैं तो कई बार हम इन बातों को अंदेखा कर देते हैं कि किस प्रकार हम एक बात सोचते हैं और उसी प्रकार हम act करते हैं ये ईश्वर की जो असीम आशिश है उसका जो प्रेम है वो मनिश्य के अंदर हम देखते हैं कि उसने किस प्रकार मनिश्य को इतना अच्छा बनाया जिसको देखकर उसको भी बहुत अच्छा लगा या उसकी एक प्रमुक रचना है जिसको उसने प्यार किया जिसने उसके विरुत कार्य किया लेकिन ईश्वन ने कभी उसको नस्ट नहीं किया ईश्वन ने हमेशा उसे माफ किया और यही बात जब हम आज के सुस समाचापाट में सुनते हैं कि किस प्रकार प्रभू के शिश्य जो चमतकार देखते हैं वे अपने बुद्धी की जड़ता के कारण उस चमतकार को नहीं पैचान पाते हैं अपने बुद्धी के कारण अपने थिंकिंग पैटर्न के कारण वहां उस बातों को नहीं समझ पाते हैं और जब वो प्रभू को पानी पर चलते हुए देखते हैं तब भी वहां अपने बुद्धी के कारण प्रभू को नहीं समझ पाते हुए डर जाते हैं और प्रभू उनके पास में आते हैं, तो वहां का जो atmosphere पुरा शान्त हो जाता है, यह प्रभू का presence जो उनके जीवन में वे अनुबव करते हैं, कई बार हम हमारे जीवन में देखते हैं, कि हमारे पास में जो चीज रहती है, हम उसका मूल्य नहीं समझते हैं, लेकिन जब वहां चीज हमसे दूर चले जाती है, या हम उससे दूर चले जाते हैं, तो वह हमारे लिए बहुती एक painful और बहुती दर्तनाक बात रहती हैं, हम उसे बार बार याद करते हैं, लेकिन जब वह हमारे पास में रहती हैं, तो हम उसका आदर सम्मान एवं उसका कोई महत्व नहीं समझते हैं आए क्रिस में प्यारे भाईयों बेनों आज के इस दिन में हम प्रभू को अपने दिल से धनिवाद दे हमारे शरीर के लिए हमारे परिवार के लिए हमारे तमाम भाई बेनों के लिए जिन से हम जुड़े हैं और दिरंतर प्रभु की बताय हुए बातों को हम दियान में रखते हुए, प्रभु को ग्रहन करते हुए, अपने आपको प्रभु का अर्पित करते हुए, उस प्रभु को ग्रहन करें जो हमारे मन के सभी तुफानों को शांत करता है, सभी प्रकार के बंदनों से हमें मुक्त प्रदान करता है हम उस प्रभू को गुरहन करें कि प्रभू हमारे जीवन में आए और हम प्रभू से जुड़े रहें जुमिला जीवन मुझे अरबन है तुझ मेना जो है मेरा जो है तेरा दाक्रसा और उटी के साथ भी जो है निरावन कर दो इसे पावन इस पी पड़ी तिरी छाया सुन्वर बनी जीवन जो मिला जीवन मुझे अरबन है तुझ मेना जो है मेरा जो है तेरा दाक्रसा और उटी के साथ पास है जो भी मेरे तेरे दिये उपहार चरणों में रख दो तेरे सब को मिले तेरा प्यार जो मिला जीवन मुझे अरबन है तुझ मेना जो है मेरा जो है तेरा दाक्रसा और उटी के साथ भाई और बहनों प्रात्ना कीजे कि सर्वशक्तिमान पिता ईश्वर मेरा और आप लोगों का या बलिदान सुईकार करें प्रभु अपने नाम की सुती तथा महिमा के लिए और हमारे तथा आपने समस्त परत्र कलिस्या के लाप के लिए आपके हादों से बलिदान सुईकार करें हे इश्वर तुई हमें सच्ची भक्ती और शांती प्रदान करता है हमें कृपा दे कि हम इस चड़ावे के द्वारा शद्धा पूर्वक तेरे दीव्य प्रताप की महिमा करें और इस पवित्र संसकार में भाग लेकर एकता के अटूट सुत्र में बंद जाए हमारे प्रभू कृष्ट के द्वारा आमें प्रभू आप लोगों के साथ हो और आपकी आत्मा के साथ प्रभू में मन लगाईए हम अपने प्रभू ईश्वर को धन्यवाद दे यह उचित और न्याय संगत है सिहासन और सामराज स्वरकिक सिनाओं शक्तियों के साथ मिलकर हम अनंत काल तक तेरा महिमा गान करते हैं विश्व विधाता जय हो गोचर हो या गोचर नभ में हो भूतल पर जग का अगुआ तू परमेश्व अकिलेश्वर की जय हो तू है दया का सागर है प्रीम शांती करुणा कर इश्व पिता पावन आत्मा तीनों की जय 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 हो जय जय तीरी जय हो पावन आत्मा जय हो गोच रहा गोच लिनभ जय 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 विश्व विधाता जय हो विश्व विधाता जय हो हे प्रभूत वास्तव में पवित्र है सारी पवित्रता का अस्त्रोत है हम तुझसे प्रात्ना करते हैं तु इनों पारों को अपनी आत्मा के संस्पर से पवित्र कर दे कि आमारे प्रभू ये सुक्रिस्त का शरीर तता रक्त बन जाए जब वे इस्व अच्छा से मृत्यू के लिए सौपे गए उन्होंने रोटी ली तुझे धनिवाद दिया और रोटी तोड़ कर उसे अपने शिश्यों को देते हुए कहा तुम सब इसे लो और इसमें से खाओ क्योंकि या मेरा शरीर है जो तुमारे लिए बली चड़ाया जाएगा हे मेरे प्रभू हे मेरे इश्वर इसी भांती भूजन के बाद उन्होंने कटुरा लिया तुझे धनिवाद दिया और उसे अपने शिश्यों को देते हुए कहा तुम सब इसे लो और पियो क्योंकि या मेरे रक्त का कटुरा है नवीन और अनंत विवस्तान का रक्त जो तुमारे और बहुतों के पापों की शमा के लिए बहाया जाएगा तुम मेरी स्मिति में यहा करो हे मेरे प्रभू हे मेरे इश्वर विश्वास का रहस्य हे प्रभू हम तेरी मृत्यू तथा पुनर्थान की घोशना तेरे पुनरागमन तक करते रहेंगे इसलिए हे प्रभू हम क्रिस के मृत्यू और प्रुन्थान की स्मिति में तुझे जीवन की रोटी और मुक्ति का कटोरा चड़ाते हैं हम तुझे धनिवाद देते हैं कि तुने हमें अपने समुक उपस्तित होने और अपने सेवा करने का स्वभाग्य प्रदान किया है अपनी कलीसिया की सुदिले तता इसे प्रीम में सिद्ध बना दे हमारे उन भाई बहनों की भी सुदिले चोपनुर्धान की आश्रा में परलोग सिदा आ चुके हैं हम कुश्यन मौन रूप से हमारे मृत्तक भाई बहन माता पिता का नाम ले उन्हें और सभी मृत्तकों को अपने दर्शन का सोभाग्य प्रदान कर हम सब पर दयादर स्री डाल के हम भी आनन जीवन के सैभागी बने और इश्वक की माता धन्यकौरी मरियम उनके वर संति योसेफ धन्य प्रेरितों तथा सब संतों के साथ जो योग योग में तेरे प्रति विश्वस्त बने रहे तेरे स्तुतिवा महीमा कर सके तेरे पुत्र येशु क्रिस के द्वारा जो ये प्रभू के स्टृड़ा नीक्नी के साथतो नीमे हे सरशक्ति माःताईश्वे पवित्र आत्मा के साव् सारा कारव तथा सम्मान युगान युकति राही है आ, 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 हम सब मिलकर पिताईश्व से प्रातना करे जैसे प्रभु येसुने हमें सिखाया है हे हमारे पिता हे प्रभु हम तुझे प्रातना करते हैं सभी बुराईयों से हमें बचा और इस जीवन में हमें कृपा पुर्वक शांती प्रदान कर हम तेरी दया से सदा पाप से दूर और हर विपत्ती से सुरक्षित रहें और उस दिन की प्रतिक्षा करते रहे जब हमारे मुक्तिदाता येशुक्रिस्त फिर आकर हमारी धन्याशा पूरी करेंगे हे प्रभु येशुक्रिस तुने अपने प्रेरितों से कहा है मैं तुमारे लिए शांती छोड़ याता हूँ अपनी शांती तुमें प्रदान करता हूँ तो हमारे पापों पर नहीं अपनी कलीसिया के विश्वास पर द्रिस्ट डाल और कृपा पूर्वक उसे शांती तथा एकता प्रदान कर तुयुगान युग जीता और राज्य करता है प्रभु की शांती सदा आप लोगों के साथ हो और आपकी आत्मा के साथ परस पर शांती अभिवादन कीजिए ये इश्वर के मेमनी तु संसार के पाफर लेता है हमेश शांती प्रदान कर देखिए इश्वर का मेमना इन्हे देखिए चो संसार के पाफर लेते हैं धन्य है वे जो मेमने के भोज में बुलाए गए है हे प्रभु मैं सियोगि नहीं हूँ कि तु मेरी यहां आए कि तु एक शिशब्द कह दे और मेरी आत्मा चंगी हो जाएगे हे मेरे प्रभु येशू मैं सारी रिदय से विश्वास करती हूँ कि आप पवित्र योक्रिस्ती संसकार में उपस्तित है हे प्रभु मैं सभी चीजों से बढ़कर आपको प्रेम करती हूँ और मेरी यही अभिलाशा है कि आप मेरी आत्मा में आकर बस जाए क्योंकि हे प्रभु मैं आपको आज ग्रहन करने में असमर्थू हे प्रभु आध्यात्मिक रूप से आकर मेरी रिदय में समाज आए हे ये सु मैं आज आप में एक होना चाहती हूँ और आप में समा जाना चाहती हूँ हे प्रभु यह कभी ना होने पाए कि मैं आप से कभी अलग हो जाओं आमेन आप लोगों के साथ तो हो सर्वशक्तिमान ईश्वर पिता और पुत्र और पवित्रात्मा आप लोगों को आशिवात प्रदान करे आप लोग विदाले मिसा संपन हुआ ईश्वर को धनेवाद आगया नूरी जहान आगया मेरा खुदा आगया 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 नूरी जहान आगया मेरा खुदा आगया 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 आ गया, दगन भी आज जूम उठा, दर दी भी आज नाच उठी, भू देखो है रोशन जहाँ, है दिल की हर कली खिली आ गया, नूरी जहान आ गया, मिरा खुदा आ गया, आ गया, आ गया आ गया, नूरी जहान आ गया, मिरा खुदा आ गया, आ गया, आ गया